मंथली प्रिपरेशन के लिए ICSE एंड ISC का सबसे अच्छी किताब कौन हो सकती है? तो यहाँ पर बहुत सारे बुक मार्केट में अवेलेबल हैं और एक से एक पब्लिकेशंस के हैं। मैंने ओसवाल पब्लिकेशंस को सबसे पहले तब जाना जब इसके जो टेन इयर्स थे उसको मैंने देखा था और इसको परचेज किया था। ये टेन इयर्स से जाना कि ओसवाल पब्लिकेशंस के बुक होते हैं और ICSE एंड ISC के लिए 2024 के लिए मैंने परचेज किया था। उस समय मैंने यह देखा था कि यह बुक काफी उपयोगी है क्योंकि इन बुक्स में आंसर को टू द पॉइंट दिया गया था। अब मैंने इसी से इंस्पायर होकर बुक पूरा एक सेट खरीदा जो कि ICSE एंड ISC के लिए भी है, और ये पूरी तरह से ये बुक मुझे पड़ गया था करीब उस समय 2000 का। लेकिन आपके पास मैं सलाह देना चाहूंगा, क्योंकि मैं टेस्ट करता हूं और बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि हाफ ईयरली एग्जामिनेशन है, इनके मार्क्स मैटर करेंगे, फिर आपके फाइनल टर्म के एग्जामिनेशन, तो सब्जेक्ट का सबसे अच्छा प्रिपरेशन कौन से बुक्स के किए जाने चाहिए। मैं देख रहा था इसके हिस्ट्री का था या फिर ISC के फिजिक्स का देखा, फिर मैंने ICSE फिजिक्स का देखा, बायोलॉजी का देखा, जो मैंने पूछा था बहुत सारे बुक्स को, और कोई भी एक बुक रैंडमली मैंने केमिस्ट्री का सभी सब्जेक्ट का है, इवन मैथमेटिक्स का, उनको देखने के बाद मैंने जब पूछा कि इन बुक्स की खासियत क्या है, क्यों हम इन बुक्स को परचेज करें। पिछले साल भी मैं इस बुक्स को परचेज किया था, लेकिन अभी की बात बताता हूं। तो इस बुक को करीब चार पार्ट में बांटा गया और ये बुक इसलिए उपयोगी है कि इस बुक में आपको CISCE का जो सिलेबस रिवाइज्ड है सभी सब्जेक्ट में वो आपको दे दिए गए। तो रिवाइज्ड सिलेबस आपके लिए एक बहुत बड़ा बून या वरदान हो सकता है। आप देख लीजिए मार्केट में अवेलेबल जितने भी बुक्स हैं, यदि सिलेबस 2024 के है तो उपयोगी है, अन्यथा नहीं। अब दूसरी बात आ जाती है कि मैं इस सब्जेक्ट की बात को छोड़ दूं या फिर मैं मैथमेटिक्स को ऑप्ट आउट कर लूं, तो यहां पर प्रत्येक चैप्टर के हिसाब से जो इंपॉर्टेंट व्यू पॉइंट्स है, जिसको हम लोग कहते हैं माइंड मैप, या यहाँ पर चार्ट पेपर दिया गया। माइंड मैप एक कॉम्प्लेक्स चीज है, सभी को याद नहीं होते हैं, तो ये चार्ट्स है, इंपॉर्टेंट फार्मूलाज है और कंसेप्ट दे दिए गए। इससे स्टूडेंट को सब्जेक्ट को समझने में बहुत आसानी हो जा रही है। मैं मेरे जैसा टीचर भी यदि सब्जेक्टों को समझ पा रहा है तो उसके बाद हम लोग कहते हैं, इसके बाद इस जो पूरा ICSE क्वेश्चन बैंक सीरीज है, इसकी तीसरी जो सबसे बड़ी खासियत मुझे जो दिखने में लगी है कि इस बुक में आपको सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव को काफी अच्छी तरह से डिफ्रेंशिएट किया गया है। सब्जेक्टिव क्वेश्चंस, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। इस बार पहली बार CISCE ने असर्शन एंड रीजन को भी शामिल कर दिया, तो उसको भी ऑब्जेक्टिव टाइप में दे दिया गया और उसके एक्सप्लेनेशन भी दे दिए गए, प्रत्येक क्वेश्चन के आंसर है। उसके बाद one word fill in the blanks हो या फिर आपके वेरी शॉर्ट आंसर वाले क्वेश्चंस हो विथ फैक्ट। एक चैप्टर को आप पढ़ते हैं तो उसके कौन कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ये डिटेल्ड यहां पर दे दिए गए। इससे स्टूडेंट को काफी समझ आता है कि आखिर उस चैप्टर का मोटे तौर पर कौन कौन से पॉइंट हमको याद रखने चाहिए एमसीक्यूज में।
अब हम आ जाते हैं कि लॉन्ग आंसर वाले क्वेश्चंस। तो लॉन्ग आंसर वाले क्वेश्चन से पहले जो डिफरेंशिएशन वाले क्वेश्चन है, अंतर वाले क्वेश्चन है, साइंस में, फिर हिस्ट्री, सिविक्स और ज्योग्राफी में भी, कंप्यूटर में भी कई बार रहते हैं कि पॉइंट वाइज डिफरेंशिएशन रहते हैं। तो जिस पॉइंट को आपने लेफ्ट साइड में लिखा उसी पॉइंट के अगेंस्ट में राइट साइड में लिखेंगे, उससे मिलते जुलते डिफरेंशिएशन होनी चाहिए। तो यहाँ पर यह मैटर करता है। और इनके बाद जब आप फिगर बेस्ड क्वेश्चन को देखते हैं तो उसके इतने अच्छे एक्सप्लेनेशन है, और बाकी बुक में होंगे कि नहीं होंगे मैं इसको नहीं रिजेक्ट करता हूँ, लेकिन यहाँ पर मैंने देखा कि काफी अच्छे और आसानी से एक्सप्लेनेशन है जिसको कि हम लोग देख और समझ सकते हैं। इसके बाद आती है बात कि लॉन्ग आंसर वाले क्वेश्चंस को आप जब सॉल्व कर रहे होते हैं, देखिए डिफरेंस बिटवीन, अब इसको हाईलाइट किया गया है कि स्टूडेंट के एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से हो। उसके बाद ये जो लॉन्ग आंसर वाले क्वेश्चंस हैं उसको पॉइंट वाइज लिखने का पूरा प्रयास किया गया है। तो इससे होता है कि स्टूडेंट को अच्छी तरह से इन बुक्स की समझ हो जाती है कि हाँ ये बुक्स है तो इनकी उपयोगिता आखिर स्टूडेंट के लिए क्यों कर बनती है। अब यहाँ पर आ गए कि स्टूडेंट्स के न्यूमेरिकल्स, मैथ्स का मैंने बताया, न्यूमेरिकल्स में यदि आपके यहाँ पर देख लीजिए फिजिक्स लॉन्ग आंसर वाले क्वेश्चंस हैं या न्यूमेरिकल्स है, तो न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल्स विथ एक्सप्लेनेशन जिस डिटेल से दिए गए हैं और पूरे स्टेप्स को फॉलो किए गए, इससे लगता है कि मेरी समझ में ये बुक काफी उपयोगी है आपके लिए और आप इन बुक्स को एक बार जरूर देख सकते हैं। अच्छा या बुरा लगना, परचेज करना या ना परचेज करना मेरी, मेरे रिकमेंडेशन पर डिपेंड नहीं करता है, बल्कि आपके पसंद और नापसंद के साथ साथ इसके जो वर्ड लिमिट है क्वेश्चन के आंसर वो उपयोगी है, तो आप इन बुक्स को परचेज कर सकते हैं। क्योंकि इस बार जो क्वेश्चंस के वेरिएशंस हैं जिसमें कि एनालिटिकल क्वेश्चन को 30% तक लिमिट किया गया है, फिर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस को 20 से 25% तक लिमिट किया गया है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन को 30 से 35% तक लिमिट किया गया है। तो इस वेरिएशन में टोटल 100% के फॉर्मूला को लेटेस्ट अपडेटेड जो CISCE का सिलेबस है उसके अनुसार है, तो आप इनको परचेज कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को शेयर कर सकते हैं और सब्सक्राइब करना याद रखिए।